नमस्कार, मैं नितेश राय, TSP Deoghar में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको 12th पास यानी कि इंटर पास 5 government job के बारे में आपको जानकारी देने वाला हूँ। ये सारी जानकारी मैं आपको शॉर्ट में दूंगा कि अगर आप अभी हाल फिलहाल में 12th पास किए हैं या फिर आपको ये जानना चाहते हैं कि 12th पास कौन-कौन सी अच्छी सरकारी जॉब है जिसे आप इसकी तैयारी कर सकते हैं, तो इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं ए से लेकर जेड तक, बहुत ही शॉर्ट में। तो चलिए, अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। इससे यह फ़ायदा होगा कि अगर मेरी कोई भी वीडियो आएगी तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप ही के पास पहुंचेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं जो एक नंबर पे S S C C H S L का लेते हैं, S S C C H S L का। जी हाँ दोस्तों, S S C C H S L को कंबाइंड हायर सेकेंडरी रिक्रूटमेंट भी कह सकते हैं। एस एस सी में आपको चार प्रकार के जॉब मिल सकते हैं। पहले नंबर की बात करें तो lower division clerk, data entry operator, postal assistants, sorting assistants, court clerk. अगर हम बात कर लेते हैं इसका जो पहला है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का, तो इसमें भी आपको चार प्रकार के मिल जाएंगे, जैसे कि ministry of court, ministry of railway, ministry of finance, ministry of home affairs. जी हाँ दोस्तों, तो चलिए हम बात कर लेते हैं इसका एग्जाम के बारे में। जी हाँ दोस्तों, S S C C H S L का एग्जाम तीन पेपर में लिया जाता है। पहला जो है ऑब्जेक्टिव का, दूसरा है डिस्क्रिप्टिव का और तीसरा है इसका स्किल टेस्ट का। जी हाँ दोस्तों, स्किल टेस्ट में आपका कंप्यूटर टेस्ट, इसमें आपका टाइपिंग का टेस्ट लिया जाता है। अगर हम बात करें इसका सैलरी का, तो सब में इसका अलग-अलग सैलरी है। सब कैटेगरी में सबका जो जॉब है सब में अलग-अलग कैटेगरी है। तो अगर बात करें लोअर डिवीजन क्लर्क का, तो उसमें आपको 18,777 से 22,411 तक होने वाला है। डाटा एंट्री ऑपरेटर का 25,165 से 31,045, पोस्टल असिस्टेंट का 25,165 से 31,045 तक, कोर्ट क्लर्क का 18,777 से 22,411 तक। तो चलिए अब बात कर लेते हैं दूसरे नंबर का, जो कि है एनडीए। एनडीए को नेशनल डिफेंस एकेडमी भी कहते हैं। जी हाँ, तो एनडीए में तीन विंग होते हैं, Indian army, Indian air force और इंडियन नेवी होते हैं। एनडीए का एग्ज़ाम साल में दो बार होते हैं। इसका एग्ज़ाम Science वाले स्टूडेंट देते हैं, जिसका 10+2 में मैथ, फिजिक्स और Science होना है, वही इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। इस एग्ज़ाम में आपका मैथमेटिक्स स्ट्रांग होना चाहिए। दोस्तों, एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और है कि इस एग्ज़ाम को आप अगर देते हैं तो इसमें आपको अनमेरिड होना अनिवार्य है, क्योंकि जब आप ये फॉर्म को फिलअप करेंगे तो आपको ये पूछे जाएंगे। इसका एग्ज़ाम दो पेपर का होता है, एक होता है मैथमेटिक्स, दूसरा जनरल एबिलिटी का। ये दोनों एग्ज़ाम पास करने के लिए एसएसबी द्वारा इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाता है। वही ट्रेनिंग पास होने के बाद डिफेंस पोस्ट के लिए डिपेंड सैलरी भी मिलती है। इसमें आपका 56,000 से लेके 2.5 लाख तक की सैलरी मिलती है। चलिए अब बात कर लेते हैं तीसरे नंबर की। तो तीसरे नंबर का जो जॉब है एसएससी स्टेनोग्राफर, ये ग्रेड सी और डी की जॉब है। स्टेनोग्राफर का एग्जाम एसएससी द्वारा लिया जा रहा है। इसका भी जो नोटिफिकेशन है, स्टेनोग्राफर का भी जो नोटिफिकेशन है साल में एक बार आता है और इसका एग्जाम ग्रुप सी और डी के द्वारा लिया जाता है, एसएससी के द्वारा। इसके एग्जाम के दो स्टेज होते हैं। फर्स्ट स्टेज ऑनलाइन एग्जाम होता है, इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस एग्जाम के खासियत है कि इसमें मैथ क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। प्लस टू में आपका कोई भी सब्जेक्ट है तो आप इस एग्जाम देने के लिए एलिजिबल हैं। दोस्तों स्किल टेस्ट के लिए शॉर्ट हैंड और टाइपिंग आपको आना चाहिए, तभी आप इस एग्ज़ाम के लिए क्वालिफाई कर पाएंगे। इसमें दो ग्रेड पे होते हैं, चौबीस सौ और छियालीस सौ। अगर बात करें इसका टोटल सैलरी का तो पैंतीस हज़ार में साढ़े पैंतीस हज़ार के करीब आपका सैलरी हो जाता है और इसमें जो इसका फैसिलिटी मिलेंगे वो तो आपको अलग से ही मिलने वाले। तो चलिए अब बात कर लेते हैं चौथे नंबर का, जो कि है एम टी एस। इसे हम लोग मल्टीटास्किंग स्टाफ भी कहते हैं। इसका भी एग्जाम एसएससी द्वारा लिया जाता है। एमटीएस को नॉन टेक्निकल एग्जाम के रूप में जाना जाता है। इसमें तीन तरह की नौकरी मिलती है और इसके अंदर भी कई तरह की नौकरियां होती है, जैसे कि multitasking staff, group C, non ministerial post हैं। वैसे इस एग्ज़ाम के लिए क्वालिफिकेशन है 10th पास, लेकिन इसका जो एग्ज़ाम देते हैं अधिकतर स्टूडेंट 12th पास करने के बाद ही इसमें अप्लाई करते हैं। इस एग्ज़ाम के लिए उम्र सीमा 18 से 25 वर्ष के बीच होना चाहिए। यह एग्ज़ाम दो स्टेज में होती है। पहला स्टेज की बात करें तो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होती है, इसमें पास करने के बाद ही स्टेज टू में क्वालिफाई कर पाएंगे। स्टेज टू में डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन होते हैं, जिसमें इसे लेटर लिखना होता है। और अगर सैलरी की बात करें तो इसमें आपको बीस हज़ार से ज़्यादा सैलरी मिलती है। अगर हम बात करें पाँचवें नंबर का तो रेलवे आरआरबी एनटीपीसी। जी हाँ दोस्तों, railway RRB NTPC, NTPC non technical popular category. दोस्तों इसके अंतर्गत कई प्रकार के वैकेंसी आती है। कुछ 10+2 लेवल के होते हैं, कुछ ग्रेजुएशन लेवल के होते हैं, लेकिन मैं आपको 10+2 लेवल की जॉब के बारे में बताता हूँ। इसमें commercial cum ticket clerk, account clerk cum typist. दोस्तों इसमें आपका कंप्यूटर का नॉलेज होना ज़रूरी है। एग्जाम दो स्टेज में होते हैं, दोनों का सिलेबस सेम है, mathematics, general intelligence, reasoning, general awareness. और अगर सैलरी की बात करें तो बीस हज़ार से ज़्यादा इसमें आपको सैलरी मिलती है। दोस्तों ये थी 10+2 लेवल की इंटर पास करने के बाद आपके पांच इंपॉर्टेंट जॉब्स, जिसकी अगर आप तैयारी करते हैं तो आपको बहुत ही जल्द जॉब मिलने की संभावना है, मतलब मिल सकती है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में लिख के जरूर बताएं, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर करें। दोस्तों अगर आपको कुछ इसमें प्रॉब्लम होती है, कुछ अगर नहीं समझ पा रहे हो तो आप हमें कमेंट में लिख करके आप हमें पूछ सकते हैं। चलिए हम बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसका नेक्स्ट पार्ट लेकर के। तब तक आप अपना अपनों का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।